तो चाइस टोपिक पर हैे जो कवी वीडियो हमारी वाइरल हो रही है हमारे वाटसअप पर फेस्बुक पर वीडियो काफी आ रहे हैं होस्पिटल से क्या यह सच है काफी लोग परेशान हैं ऐसे क्यूं हो रहा है यहां से लोग ठीक ठाब ऑस्पिटल जाते हैं वहां पर उन्हें क्या दवाई दी जाती है जो उनकी गंटे-दो गंटे में इंतक होने वाली है और करीब एक गंटे बात फिर होस्पिटल से खबर सुनने को मिलते हैं कि बंदे का इंतकाल हो गया तो यह क्या हो रहा है वहां पर जो इंजेक्शन लगाया जा रहा है उसमें ऐसा क्या है इसमें क्यों दिक्कत आ रही है तो गाइस मेरे पास काफी वीडियो आई है इससे रिलेटेड मैं भी आपको एक शौट दिखाता हूँ इधर हो गई है और इकी बच्ची मार गई है कल पाज बच्ची बोलती भी आई है काटा बाय करती भाई है सुबह डाप्टर नहीं है चार बजे से अभी तीन घंडे पहले बोलो बच्ची मार गई है इध इस रिडेट ही हो गई है लगातार यहां डेदोरी और डाक्टर गुल नहीं डाक्टर नहीं आ रही है एक लेडिस तो बिल्कुल पागल सी हो गई अपने उसके बच्चे का इंतकाल हो गया ऑस्पिटल में बिल्कुल ऐसे साइड में बैठी भी आप देख सकते हैं आपने फेस्बुक पर जहां तक मैं उमीद है देख ली होगी वट्सप पर आपके आ गई होगी तो यह से क्यों हो रहा है दिक्कत क्या रही है सरकार को एक बार देखना चाहिए इसमें यह वैक्सिन लगा रहे हैं कोरोना के नाम पर क्या ठीक है इसका एक बार और सही तरह से चेक पर पोना चाहिए कि दिक्कत आ कहा रही है क्यों आरे अगर अगर गौर्मेंट ने यही तरीका निकाला जनलेशन कम कर देने का तो बहुत ही ज्यादा बेकार तरीका है मेरी तो समस्य से बाहर है बागी उपर वाला बहतर जानेंगे हो क्या रहा है इससे पहले कभी ऐसा नह इतने जादे इंतकाल हो रहे हैं इतने जादे मारा मारी हो रही है बाकी मैं सबसे यही क्या हूं अब यह मास लगा के रहो घर में रहो अपना तसलिस है अपने आपको सेनिटाइज करके रहो अब बाकि एक वीडियो और आई है आरमेल होस्पिटल से मैं आपको दिखाता हूं वह बंदा गया है होस्पिटल में कोई अपना रिपोर्ट भी दिखा रहा है कि उसमें उन्हें कोई दिक्कत नहीं है फिर भी होस्पिटल में ले आके तुरंत उस लेडी का इंतकाल हो गय मैं सचिन सैनी मेरी वाइप चैमेंदी प्रिगनेंट है आट पीस रिपोर्ट निगेटिव है विगरजपूर मन मुझे फर्णागर मेडिकल कोलीज में इनोंने कोरोना में इसको लिया कोरोना में लिया और मेरी वाइप का बच्चा वारा पेट वारा कुल पे समसे पहला इस अब रिपोर्ट निए यह ऑपर वाला बैतर जाने दिक्कत क्या आ रही है दोस्तों मैं तो यही क्या हूंगा कर छोटी मोटी बिमारी तो अस्पिटल में ना जाए तो कि पता नहीं क्या चल रहा है काफी दिक्कत सामने आ रही है जो उस्पिटल जा रहा हो उसका लगबग इंतिकाल ही हो जा रहा है मेरी दो समझ से बाहर है आप मुझे बताओ कि चल क्या रहा है कमेंड में प्लीज बताईए सारे के सारे